कार आदर्णिय अतिथी महोदय सम आदर्णिय निर्नायक मंडल एवं प्रभुध श्योतागर। आज आपके समक्ष मेरे वक्तव्वे का विशय हैं पहुतलिय व्यवस्थाओं भारतिय लोगतंत्र के लिए खत्रा। महोदय, जैसा कि हम सब जानते हैं कि भारत एक गणतंत्र देश हैं, यहां लोगों को धर्व, जाती, भाशा, अत्वा, वेचारिक अभी व्यक्ति की छूट हैं, इसी कारण भारत लोगतंत्रिक देशों में अग्रुगंडने माना जाता हैं। सबसे पहले प्रश्न उपथा है कि लोगतंत्र है क्या? लोगतंत्र ऐसा तंत्र है जो लोगों द्वारा निर्मित है, उन्हीं के द्वारा और उन्हीं के लिए चलाया जाता है। अठा, जिसके केंद्र में और इर्दगेर्द भी केवल जड़ता है जब भारत आजाद हुआ था तो केवल एक ही राश्ट्रिय डल था, कांग्रेस लेकिन बाद में धेरे धेरे अन्य डल भी अस्तित्व में आने लगी प्रियसाथ्यू, लोगतांत्रिक प्रग्रिया में चुनाव में जिस भी दल को बहुमत प्राप्त होता है वही केंद्र में अपनी सरकार बनाता है और शासन संभालता है लेकिन पिछले कुछ वर्षों में ऐसी स्थिती बनी है कि किसी एक दल को बहुमत्राप्त नहीं हो पाता कारण है अनेक छोटे छोटे शेत्रिय, धार्मिक और जातिय दलों का अस्तित्व में आना जिनके कारण मत दाता बट गए है फल्स्वरूप गठ बंधन की सरकार बनने लगी है या यूं कहें कि भिन्विचारधारा वाले सकता पाने के लिए एक होने का आडमबर्तों करते हैं लेकिन भिन्दलों के नेताओं का न एक दूसरे पर विश्वास होता है और न परस्पर सहयोग की भावना से ये काम करते हैं सबके मुद्दे भिन्व होते हैं उन पर सबकी सहमती नहीं हो पाती और तनाव वे विरोध की स्थिती बनी रहती है महोड़ै एक पार अमेरिकी राश्ट्रपती बिल क्लिंटन ने राश्ट्रिय लोकतांत्रिक सभा में कहा था कि राज़नितिक्यों के आपसी विरोध राश्ट्र के भविश्य को हानी पहुचाते हैं अतहर राश्ट्रुहित के लिए हमें आपसी सहयोग से कार्य करना चाहिए इस संदर्व में उन्होंने यह भी कहा था कि भार्तिय राजनीति ग्यों को यह बात समझ नहीं आएगी मालने वर यह केबल व्यंगय नहीं है अभी तो भार्तिय राजनीति की सच्ची तस्वीर प्रस्तूत करता कथन है अनेक दलों के सहयोग से बनी सरकार हमेशा अंतर विरोधों में ही घीरी रहती है जब उसका स्वेम का स्थित्व ही खत्रे में है तो वह कैसे राज़्ट्रे लोगतंत्र की रक्षा करताएगी उसकी आधिर शक्ती तो अपनी सद्धा बचाए रखने में ही खर्च हो जाएगी और शेश पूरक दलों की मान मनोती और हितों की रक्षा में मानेवर गठबंधन की सरकार पर सदा यह दवाब रहता ही है कि वह साथी दरों से समझोता करें वरना सरकार गिरने का भै और यदि वह समझोता नहीं करती है तो सरकार ऐसे गिलती है मानो मूल सहीत उख़़ा पे स्थिती पुन है चुनाव को इसका भुकतान भी किसे भुगता होगा महदय हम बेबस जनता को चुनाव का करोडों का ख़़ तरक्ष या अप्रक्ष रूप से किससे उगाहा जाएगा हम जनता से ही किसी ने सही कहा है अनैतिक दलों की अनैतिक राजनीती हो गई है इनके हाथों से समाज की दुर्गती हो गई है वक्त रहते जनता को जागना पड़ेगा जनता को लूटना दलों की नीती हो गई है प्रभुत शोतागन देश जितना लक्षे पर बटा है उससे अधिक भीतर से तो अब प्रशन उठता है कि इस समस्या का समाधान कैसे हो इसके लिए जुनाव आयोग को तो दलों की संख्या सी में पहनिशित करनी ही होगी लेकिन हमें भी चागना होगा अपने लिए अपने राश्ट के लिए कि जुनाव के दौरान हम खुद को या अपनी धर्व जाती को ध्यान में रखकर मतदान नव करें बल्कि अपने राश्ट की सुक सम्रिद्धी वैसुरक्षा को ध्यान में रखकर ऐसे दल को सत्ता में लाएं जो राश्ट ही तैशी हो स्वहीत ईशियर यहां किzahl शेत्र उटाशि नहीं। बढ़ना भारत्य लोकतंत्र यह विवर्ष्था का खत्रा। भारत लोकतंत्र नहीं। भारत को लेड़ो किनुदगा। लेकिन। हमएं अपने भारत को इन दलों से बचाना है बचाना है, बचाना है। धन्यवाद। इतनी सुंतर प्रेस कुछी के लिए तालियों की गड़गडा हेट तो बंती है